हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज के इस लेक्चर में हम करेंगे how to find strength of a butt joint containing a packing plate. और फर्दर इन दिस वीडियो हम एफिशिएंसी भी इस जॉइंट की निकालेंगे। तो uh, पिछले लेक्चर्स में मैंने आपको लैप जॉइंट और butt joint के और भी न्यूमेरिकल्स कराए थे एफिशिएंसी के ऊपर। अगर आपने वो नहीं देखे हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है। तो आज हम करते हैं ये वाला क्वेश्चन। तो क्वेश्चन है two cover plates ten M M and eighteen M M thick. एक एक प्लेट है टेन एम एम और एक है एटीन एम एम थिक। तो दोनों अलग अलग थिकनेस की प्लेट हैं, by are connected by double cover butt joint, जो butt joint के थ्रू कनेक्टेड हैं using cover plates six M M, मतलब सिक्स एम एम थिकनेस की कवर प्लेट्स हैं जो आपकी दो कवर प्लेट्स हैं, ये सिक्स एम एम थिक हैं। और आपको find the strength of joint, joint की जो आपको स्ट्रेंथ निकालनी है और फर्दर आप एफिशिएंसी भी निकाल लेंगे। आपको गिवन है M twenty bolts grade four point six के और स्टील की ग्रेड है F E four one zero. तो आप करते हैं क्वेश्चन में क्या है कि फिगर आप ड्रॉ कर लो, तो फिगर से आपको मालूम चलेगा ये एटीन एम एम प्लेट है या टेन एम एम है। अब वैसे ही दिख रहा है ये दो प्लेट्स कनेक्ट तो हो नहीं सकती butt joint के थ्रू, तो इसके लिए हमको packing plate का यूज़ करना पड़ेगा to make the connection possible. एक बात नोट करें, आपकी packing plate जो है is only here to make the connection possible, है ना, वो ट्रांसफ़र ऑफ लोड में आपकी कोई हेल्प नहीं करती, है ना। It does not take part in transfer of stresses. तो ये सिर्फ होती है to make the connection possible. तो इसकी आ, हम देख लेते हैं, इसका अगर प्लान देखूँ मैं तो ये कुछ इस तरह दिखेगा। इसमें कुल ट्वेल्व बोल्ट्स लगे हुए हैं, सिक्स इस साइड पे और सिक्स इस साइड पे। तो अब हमको निकालनी है इसकी स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट। तो स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट के तीन क्राइटेरियाज हैं स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट निकालने की, हम तीन वैल्यूज़ निकालते हैं और ये स्ट्रेंथ इन तीनों की लीस्ट होती है। पहली होती है हम प्लेट के लिए निकालते हैं और बाकी दो हम बोल्ट्स के लिए निकालते हैं। तो एक हो गई प्लेट के लिए, दो हो गई बोल्ट के लिए। तो प्लेट के लिए हम निकालते हैं रप्चर स्ट्रेंथ, मतलब टी डी एन। तो रप्चर स्ट्रेंथ हम प्लेट के लिए, दूसरा हम बोल्ट के लिए शियर स्ट्रेंथ निकालते हैं जो कि वी डी एस बी होती है, और बोल्ट के लिए हम बियरिंग स्ट्रेंथ निकालते हैं जो कि वी डी पी भी होती है। तो इन तीनों का जो लिस्ट निकल के आता है वो हमारा स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट होता है। तो हम एक एक करके तीनों निकाल लेते हैं। पहला है हमारा, हम बोल्ट के लिए निकाल रहे हैं तो बोल्ट के लिए फर्स्ट है शियर स्ट्रेंथ। तो बोल्ट के लिए शियर में हम निकाल रहे हैं, तो शियर की वैल्यू आप कोट बुक खोलिए, आप पेज नंबर सेवेंटी फाइव के ऊपर आपका ये फॉर्मूला गिवन होगा, यहाँ पे ये वाला shear capacity of bolt V N V D S B का ये डिज़ाइन है। वी एन एस बी होता है नॉमिनल, तो ये नॉमिनल का फॉर्मूला है V N S B F U B upon root three N N N B plus N S S B upon gamma M B. V D S B में करना है क्योंकि पार्शियल सेफ्टी फैक्टर है डिज़ाइन के लिए। लेकिन आपको एक ध्यान रखना है कि इस क्वेश्चन में आपकी है packing plate, तो packing plate के लिए एक अलग प्रोविजन गिवन है यहाँ पे कि क्लॉज 10.3.3 में आप देखें ऊपर की साइड इसकी जस्ट राइट में कि the design shear capacity of bolt carrying shear through a packing plate, मतलब हमारे क्वेश्चन में packing plate गिवन है तो ये वाला आपको अप्लाई करना है उसके अंदर। तो In excess of six M M shall be decrease by factor of beta P K given by beta P K is equal to one minus point zero one two five T P K. मतलब आपको जो आपकी शियर कैपेसिटी ऑफ बोल्ट की जो वैल्यू आती है उसको एक फैक्टर बीटा पी के से डिक्रीज़ करना होता है, क्योंकि आप जब packing plate का यूज़ करते हो तो ये जो शियर कैपेसिटी है बोल्ट की वो कम हो जाती है, तो आपको उसमें बीटा पी, पी के का फैक्टर इंक्लूड करना है। तो इसमें क्या कुछ भी नहीं देखना है, मतलब सिंपली सिंपली हमको beta P K V N S B में या वी डी एस बी में मल्टीप्लाई करना है। तो सबसे पहले हम वी एन एस बी में करेंगे, बाद में हम डिज़ाइन निकालेंगे। फिर तो अब हम पहले निकाल रहे हैं नॉमिनल, तो nominal shear capacity of bolt क्या हुआ, beta P K into V N S B हमारे कोडल प्रोविजन के हिसाब से। तो बीटा पी के की वैल्यू क्या गिवन थी हमको, one minus zero point zero one two five T P K. और टी पी के यहाँ पे क्या है, थिकनेस ऑफ packing plate, जो हमारी packing plate है उसकी थिकनेस। तो thickness of packing plate easily निकल जाएगी। आप देखो ये एटीन एम एम है, ये टेन एम एम है, तो ये एटीन एम एम कैसे निकालेंगे, तो ये पूरा एटीन है, एटीन माइनस टेन करेंगे तो थिकनेस ऑफ packing plate आ जाएगी। तो एटीन माइनस टेन, या फिर सिंपली सिंपली सोच लें कि दोनों प्लेट का डिफरेंस कर लो तो packing plate की थिकनेस आ जाएगी। ऐसे ही देखो एटीन ये पूरा होगा, टेन माइनस टेन किया तो ये आ गया, तो eighteen minus ten T P K आपका आया एट एम एम। अब आप टी पी के की वैल्यू इसमें पुट करेंगे तो बीटा पी के आप निकाल लेंगे, बीटा पी के फैक्टर, तो बीटा पी के आएगा one minus point zero one two five into eight, beta P K आ गया आपका पॉइंट ज़ीरो नाइन। अब आपको सिर्फ इसमें मल्टीप्लाई करना है। तो आप, आप देखें कि बीटा पी के को F U B upon root three N N N B N S S B आपका फॉर्मूला है। तो आपको अब देखना है कि ए एन बी क्या होता है, एन, ए एन बी क्या है, ए एस बी क्या है। तो आपको ये पहले, पहले ही बता चुका हूँ कि butt joint अगर हो तो एन एन मतलब number of shear planes passing through thread one होता है, और number of shear plane passing through shank ये भी वन होता है। शैंक मीन्स आपका जो विदाउट थ्रेडेड पोर्शन, ये, ये थ्रेडेड पोर्शन या थ्रेडेड पोर्शन और ये शैंक हो गया। तो एक शियर प्लेन आपको थ्रेड में मिलेगा, एक शियर प्लेन आपको शैंक में मिलेगा। ए एन बी क्या होता है, एरिया थ्रेडेड पोर्शन का एरिया, जो कि थोड़ा लेस होगा। आप देखें ऐसे ऐसे है तो ये कुछ लेस होगा इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया। इसमें हम एक factor point seven eight multiply इसलिए करते हैं ताकि वो हम उस फैक्टर को कम, कम कर सकें, मतलब ये एरिया कम होता है तो उसको कम कर सकें। तो point seven eight pi by four D square. तो डी क्या है, डायमीटर ऑफ बोल्ट, जो कि हमको क्वेश्चन में गिवन ही होता है। डायमीटर ऑफ बोल्ट ये एम ट्वेंटी गिवन है, ये ट्वेंटी ही डायमीटर ऑफ बोल्ट होता है, तो twenty M M diameter of bolt है। और डी ओ क्या है, डायमीटर ऑफ होल। तो डी में आप टू ऐड कर दें, मतलब ट्वेंटी प्लस टू, तो डायमीटर ऑफ होल आ जाएगा ट्वेंटी टू एम एम। और ए एस बी क्या है, तो एरिया ऑफ शैंक पोर्शन। तो ये तो शैंक तो पूरा ही सर्कल है, तो क्रॉस सेक्शन एरिया सर्कुलर होगा तो pi by four times D square, इसमें कोई फैक्टर नहीं है।
अब आप देख लें एफ ग्रेड 4.6 दे रखी है आपकी बोल्ट की, आपको एफ यू बी क्या होता है वो देखना है, तो ग्रेड 4.6 गिवन है, तो एफ वाई बी क्या होगा, तो इस 4 और 6 को मल्टीप्लाई करो तो टू फोर्टी टू फोर आ जाएगा, 4 और 6 को मल्टीप्लाई करने पे क्या आता है 24, उसमें एक ज़ीरो आप लगा दो तो टू फोर्टी मेगा पास्कल आ गया। और एफ यू बी निकालने के लिए 4 के आगे सिर्फ आपको दो ज़ीरो जोड़ने हैं तो 400 मेगा पास्कल। ये एक ट्रिक हो गई याद रखने की इसकी कि अगर ऐसा ग्रेड आए 4.6 तो आप एफ यू बी और एफ आई बी वैल्यू कैसे निकालेंगे बोल्ट्स के लिए। तो इस तरह से 4 और 6 मल्टीप्लाई करो, एफ आई आएगा, एफ आई बी, और 4 के आगे डबल ज़ीरो जोड़ दिए तो एफ यू बी। और ध्यान रखें हमेशा F I B F U B से बड़ा होता है। अब आप देखें, आप फॉर्मूले में सारी वैल्यूज पुट कर दें, बीटा पी के F U B upon root three N N N plus N S S B. Beta P के आपकी आई थी पॉइंट नाइन, तो point nine four hundred F U B आपने निकाली four hundred upon root three, one N N multiply point seven eight pi by four times D square plus one into, क्योंकि N S one pi by four D twenty square, ये आएगा one hundred sixteen two two eight point two six, तो किलो न्यूटन में one hundred sixteen point two two kilo newton. अब आपको ध्यान रखना है कि ये जो आपने निकाला है वो आपने एक बोल्ट के लिए निकाला है, मीन्स सिंगल बोल्ट के लिए आपने ये वैल्यू निकाली है। तो आपके, आप देखें टोटल नंबर ऑफ बोल्ट्स आपके कितने हैं, लेकिन आपको टोटल नंबर ऑफ बोल्ट्स भी आपको देखने की है, यहाँ पे तो 12 दे रखे हैं, लेकिन आपको 12 नहीं कंसिडर करने हैं। एक प्लेट के, मतलब ये सिंगल प्लेट में अगर कितने बोल्ट्स लग रहे हैं तो आप देखें कि 1 2 3 4 5 6, मतलब ये 6 बोल्ट्स सफिशिएंट हैं इस पूरे कनेक्शन को फेल होने के लिए। अगर ये 6 बोल्ट्स फेल हो जाएँ तो ये पूरा कनेक्शन फेल हो जाएगा हमारा। तो 6 bolts are sufficient to fail. तो एक प्लेट के अंदर कितने लगे यहाँ तो ये सब देख सकते हैं, एक प्लेट के अंदर 6 हैं, इसमें भी 6 हैं, या फिर 6 बोल्ट्स मिनिमम लगेंगे इसको फेल होने के लिए। तो आप यहाँ पे 6 मल्टीप्लाई करेंगे 6 बोल्ट्स के लिए, आपको total V N S B निकालना है। तो एक बोल्ट के लिए आपने निकाला one hundred sixteen point two two, तो 6 के लिए कितना होगा, six into N S V N S B, तो six into one hundred sixteen point two two, तो वी एन एस बी आपकी वैल्यू आएगी six ninety seven point three two kilo newton. अब ये तो नॉमिनल आया, याद रखें आपको नॉमिनल नहीं डिज़ाइन चाहिए। तो डिज़ाइन में निकालने के लिए आपको गामा एम बी से सिर्फ डिवाइड करना है, gamma M B is partial safety factor पर बोल्ट। तो V N S B gamma M B की वैल्यू भी आपको बता दूं मैं, पेज नंबर 30 पे गिवन है। हम पेज नंबर 30 अगर खोलते हैं तो यहाँ पे, यहाँ पे सारी एक टेबल बनी हुई है। यहाँ पे टेबल में गामा एम बी कहाँ है आपका, तो ये रहा gamma M B one point two five से गिवन है। तो ये होती है आपकी पार्शियल सेफ्टी फैक्टर। तो इससे नॉमिनल में आप पार्शियल सेफ्टी फैक्टर डिवाइड करो तो डिज़ाइन आ जाएगा। तो six nine seven point three two जो कि 6 बोल्ट्स के लिए अपॉन 1.25, तो आएगा five fifty seven point eight five kilo newton, जो कि हमारी फाइनल भी V D S B value निकल के आ रही है। तो एक क्राइटेरिया हमने कंप्लीट कर लिया कि वी डी एस बी निकाल लिया हमने, है ना, डिज़ाइन में वी डी एस बी। अब आपको बियरिंग स्ट्रेंथ निकालना है।
उसके लिए हम अब बेयरिंग में निकालेंगे। बेयरिंग के लिए आप सेकंड क्राइटेरिया आपका बेयरिंग के अंदर है तो बेयरिंग में आपका फॉर्मूला होता है, वही मैं कोड मैं आपको बता देता हूँ पेज नंबर सेवेंटी फाइव पे, उसी के साइड में V N V D P B का V N P B upon gamma M B V N P B जहाँ पे nominal two point five K B D T F U होता है, और के बी फर्दर होता है smaller of E upon three D naught P upon three D naught minus point two five F U B upon F U और वन तो ये आपकी वैल्यूज है, इसमें कोई फैक्टर इंक्लूड नहीं करना है, सिर्फ वो शेयर कैपेसिटी में बीटा बीके का फैक्टर आपको इंक्लूड करना होता है, इसमें कुछ भी नहीं है ऐसा, तो वो आप देख लेंगे। अगला तो V N P B two point five K B D T F U. अब एच डिस ये ई होती है जहाँ पे एंड डिस्टेंस, पी होती है पिच डिस्टेंस। अब एंड डिस्टेंस और पिच डिस्टेंस क्या होती है वो आप देख लें कि पिच डिस्टेंस बोल्ट से बोल्ट की डिस्टेंस पर पैरेलल टू फोर्स, ये आपका फोर्स लग रहा है, इसके पैरेलल बोल्ट से बोल्ट की डिस्टेंस ये आपकी पिच हो गई। पिच आपको गिवन है क्वेश्चन में सिक्सटी, और एंड डिस्टेंस क्या होती है, प्लेट के एंड से बोल्ट फर्स्ट बोल्ट होल की डिस्टेंस पैरेलल टू फोर्स, तो ये होगी फोर्टी, तो ई आपकी फोर्टी पी सिक्सटी, तो के बी की वैल्यू आप निकाल रहे हैं E upon three D naught, मतलब forty upon three into twenty two point six zero, P upon three D naught minus point two five मतलब pitch sixty upon three into twenty two minus point two five या point six five, F U B upon F U, F U B मैंने बताया आपको फोर हंड्रेड, और एफ यू होता है आपका जो एफ ई स्टील की ग्रेड फोर वन जीरो वही आपका एफ यू है, तो एफ फोर वन जीरो या पॉइंट वन नाइन सेवन और फाइनली वन। तो आपको इन चारों में से लीस्ट देखनी है, तो लीस्ट आ रही है आपकी पॉइंट सिक्स जीरो, तो के बी की वैल्यू आपकी निकल के आएगी पॉइंट सिक्स जीरो, ये लीस्ट है। आपको डी मालूम है, टी मालूम है और एफ यू मालूम है, अब आप निकालना है। अब आप देखें यहाँ पे के बी निकाल लिया आपने, आप डी भी मालूम होगा डी ट्वेंटी। अब आपको देखना है टी थिकनेस होती है, तो थिकनेस कौन सी आपको लेनी है, आप ध्यान से देखें यहाँ पे थिकनेस बहुत सारी दिख रही है आपको, eighteen M M, ten M M की प्लेट की लेनी है या एटीन एम एम कौन सी लेनी है, तो मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए एक क्राइटेरिया है कि मतलब यहाँ तो आप जो प्लेट की लेस थिकनेस है वो लो, मतलब यहाँ तो एटीन एम एम ले सकते हैं या टेन एम एम ले सकते हैं, या फिर जो packing plate है, मतलब सॉरी आपकी जो कवर प्लेट्स हैं जो सिक्स सिक्स एम एम की हैं, उन दोनों का सम, मतलब कवर प्लेट्स का सम करो आप सिक्स प्लस सिक्स, अगर एक कवर प्लेट्स एक होती सिक्स की एक होती एट की, तो सिक्स प्लस एट होता। अब यहाँ पे दोनों सिक्स की हैं तो सिक्स और सिक्स, तो यहाँ तो आ, कोई भी प्लेट जो लीस्ट प्लेट का है, मतलब प्लेट का लीस्ट थिकनेस या फिर समेशन ऑफ कवर प्लेट्स, तो six plus six twelve M M. तो आपको देखना है तीनों में लीस्ट कौन सी है, मतलब एक एक प्लेट आपकी एटीन एम एम, दूसरी टेन एम एम और तीसरी कवर प्लेट्स की सम, तो ट्वेल्व एम एम, तो तीनों में लीस्ट आ रही है आपकी ट्वेल्व एम एम, तो आप तीनों में लीस्ट सॉरी आपकी आ रही है टेन एम एम, तो आपको लेनी है T is equal to ten M M thickness लेनी है। बस ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे थिकनेस का ये क्राइटेरिया है कि यहाँ तो आप दोनों प्लेट्स में से लीस्ट लो या फिर कवर प्लेट्स और उनका सम, अगर कवर प्लेट्स का सम आ रहा है तो वो लीस्ट लो, मतलब तीनों में जो लीस्ट है वो आपको लेनी है। तो वी एन पी भी आपका two point five point six zero twenty D twenty diameter of T thickness मैंने बताई रखा आपको टेन और F U four one zero, तो ये आपके आएगा one twenty three kilo newton. अब वैसे ही ये वन बोल्ट के लिए आया, जैसे आपने उसके लिए करा था वन बोल्ट, अब आपको देखने हैं यहाँ पे कितने बोल्ट्स लेने हैं, तो सिक्स बोल्ट्स, वही ये आपको एक प्लेट में सिक्स लग रहे हैं तो वही आपको यहाँ फिर सिक्स बोल्ट्स इनफ हैं इस कनेक्शन को फेल होने के लिए, तो सिक्स तो सिक्स के लिए निकालेंगे तो six into one twenty three आएगा seven thirty eight kilo newton. तो डिज़ाइन स्ट्रेंथ क्या आएगी, वी नॉमिनल है, गामा एम बी से डिवाइड करें डिज़ाइन के लिए, सेफ्टी फैक्टर्स है, तो seven thirty eight upon one point two five, V D P भी आएगा five ninety point four zero. यह आपका आया वी डी पी बी, जो आपकी सेकेंड वैल्यू भी आपने कैलकुलेट कर ली। अब आपको देखनी थर्ड वैल्यू जो कि है रप्चर स्ट्रेंथ के अंदर। अब आप एक और वैल्यूज़ में बता देता हूँ आपको कि बोल्ट वैल्यू क्या होती है, इन दोनों का लिस्ट होती है, मतलब इनके लिस्ट में और इसके लिस्ट में जो होगी वही होगी। तो बोल्ट वैल्यू क्या निकल के आई है आपकी, बोल्ट वैल्यू आप देखें इन दोनों में लिस्ट कौन सी है, यहाँ कौन सी लिस्ट है, ये लिस्ट है या ये वाली। तो वी डी पी भी देखें five nine zero point four zero है और V N S B D S भी आपकी आ रही थी फाइव फिफ्टी सेवन, दोनों में लिस्ट तो ये वाली है, तो ये लिस्ट है, ये आपकी होगी बोल्ट वैल्यू। तो बोल्ट वैल्यू आपकी निकल के आएगी इन दोनों की लिस्ट जो कि होगी V D S B five fifty seven point eight five. अब आपको लास्ट में वी डी एस बी मतलब ये आपका लिस्ट आया इसमें और इन दोनों के का जो लिस्ट आएगा वो आपका स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट कहलाएगा। इसको तो आपने एलिमिनेट कर दिया और इन दोनों की लिस्ट में जो भी निकलेगा वो आपका strength of bolt, strength of joint होगा। अब आपको थर्ड निकालना है स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट, मतलब रप्चर स्ट्रेंथ। तो रप्चर स्ट्रेंथ का भी फॉर्मूला कोड बुक में गिवन है, कोड बुक में आपकी रप्चर स्ट्रेंथ का फॉर्मूला गिवन है, पेज नंबर थर्टी टू पे ये रहा, design strength due to rupture. तो यह T D N point nine A N F upon gamma M L. तो यहाँ पे आप देख लेंगे gamma T D N point nine A N F upon gamma M L और एन की वैल्यू जहाँ पे फर्दर गिवन थी B minus N D naught, area of net, net area of section है ये फोर्स के परपेंडिकुलर, और ये sir summation P S square upon four G into T. अब ये टर्म तो आपको नेग्लेक्ट करनी क्योंकि ये स्टैगर्ड पिच के अंदर होती है। स्टैगर्ड पिच बोले तो कुछ इस तरह की पिच होगी आपकी, स्टैगर्ड पिच, ये स्टैगर्ड पिच के अंदर यूज़ होती है, तो ये टर्म तो नेग्लेक्ट कर देनी है। तो बचा ये B minus N D naught. तो बी होता आपका टू हंड्रेड विड्थ गिवन है आपको क्वेश्चन में, आपकी विड्थ गिवन है टू हंड्रेड एम एम, तो बी आपका टू हंड्रेड एम एम हो गया। एन है जो है number of bolts in critical section, number of bolts critical section means जो सेक्शन सबसे पहले ब्रेक होगा। अब आप देखें जब आप यहाँ लोड लगाएंगे तो ये सेक्शन सबसे पहले आ रहा है इस फोर्स के परपेंडिकुलर, तो ये सेक्शन सबसे पहले ब्रेक होगा। इस तरफ से देखें तो ये वाला होगा, तो ये दोनों क्रिटिकल सेक्शन होगा हमारे। अब इन तीनों में लीस्ट नंबर ऑफ बोल्ट्स क्या हैं, तो थ्री हैं, तो ये थ्री बोल्ट्स लीस्ट हैं। तो एन जो आपका होगा यहाँ पे वो थ्री होगा और बी टू हंड्रेड और डी ओ तो डायमीटर ऑफ होल है ट्वेंटी टू। तो ए एन क्या होगा? Two hundred minus three into twenty two multiply thickness जो कि क्या आ रही है आपकी टेन। मैं आपको ये वाला इसमें वही क्राइटेरिया यूज़ करना है आपका थिकनेस वाला जो है, मैंने बताया यहाँ तो प्लेट्स का मिनिमम लीस्ट और जो कवर प्लेट्स है उनके समेशन का लीस्ट, तो twelve M M ten M M लेनी है आपको। तो आप निकालेंगे टी डी एन का point nine into two hundred into minus three into twenty two into ten into four one zero point one point two five, तो टी डी एन आपका निकल के आएगा three ninety five point five six kilo newton. अब आपने तीसरी वैल्यू भी निकाल ली इसमें टी डी एन भी। अब आपको देखनी लीस्ट, अब इन दोनों में लीस्ट कौन सी आ रही है वो देखें तो वी डी एस बी और टी डी एन में लीस्ट क्या आ रहा है, तो five fifty seven point eight five और three ninety five point five six, तो लीस्ट वैसे ही दिख रहा है, T D N is the least, मतलब ये स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट क्या होगा, तो लीस्ट होगा इन तीनों का, तो क्या आ रहा है टी डी एन, तो three ninety five point five six kilo newton ये हमारा लीस्ट है जो कि होगा हमारा स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट। तो हमारा क्वेश्चन तो यहीं फिनिश हो रहा है, लेकिन हम आगे अगर इसकी एफिशिएंसी निकालना चाहें तो एफिशिएंसी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट जो कि टी डी एन आया upon strength of solid plate जो कि टी डी जी है मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। तो इसके लिए हमको स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट निकालनी है, तो स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट जो कि है ग्रॉस यील्डिंग में पेज नंबर थर्टी टू पे आपका ये गिवन है, यहाँ पे पेज नंबर थर्टी टू पे ये है design strength due to yielding of cross section. तो T D G A G F I upon gamma M O, A G है gross section, gross area of cross section, तो ए जी आप निकाल लेंगे। तो यहाँ पे T D G A G F I upon gamma M O, T D G क्या होगा B into T, width into thickness. अब यहाँ पे T D G two hundred into वही टेन, जो थिकनेस मैंने बताई थी आपको लिस्ट लेनी है उनकी तीनों की, तो ten into two fifty F Y, आपका F Y two fifty upon one point one zero जो कि है पार्शियल सेफ्टी फैक्टर और जिसकी वैल्यू पेज नंबर थर्टी पे। अब आप देखें टी डी जी का निकल के आएगा four five four five four five point four five newton, T D G four five four point four five four kilo newton में। अब एफिशिएंसी आप निकालो तो strength of joint T D N upon strength of solid plate T D G multiply by hundred, और ईटा आपका निकल के आएगा थ्री नाइन्टी फाइव, क्योंकि ये थ्री नाइन्टी फाइव आ रहा था, point five six upon four five four point five four multiply by hundred, तो एफिशिएंसी आपकी आएगी eighty seven point zero two percentage जो कि है आ, बहुत ज़्यादा हाई है। तो ये है packing plate जब आप यूज़ करें उसकी एफिशिएंसी। तो ये था आज का numerical on how to find efficiency and strength of joint of a butt joint containing a packing plate. तो हम मुझे लगता है आपको समझ में आई होगी वीडियो। अगर आपको कुछ भी दिक्कत है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें जाते जाते। और तब तक के लिए हम अगली वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.